अब आध अब रोग्राइब अच्छा दिए अच्छा अब अपने आप होती है अपने आप ठीक हो जाती है कपलबादी से ठीक होती है कि दरफ दोता है किसके बॉड़ी टेंडंसी हो जाती है तो आप ऐसा करो आप धेनी करना एक तो जोर से कपाल भाती नहीं करना और दूसरी बात एक और बता देता हूं आपको जो है तोलिया लेकर करके उसको ठंडे पाने में भुगो ना फिर यहां पर रख लेना एसे तम नैजरोपेथ में जब योगा ग्राम में आते हैं तो मिट्टी की पट्टी करते हैं यह ठंडे पानी की पट्टी करते हैं इसके ऊपर कोई भी गरम कपड़ा या ऐसे सूती कपड़ा बांध करके आप आदा घंटा सुबसबर रख लेजिए कुछी दिनों में आपका पेट एकदम सॉफ्ट हो जाएगा आपका दर्द दूर हो जाएगा खास बात आपको बता रहा हूं सर्वकल्प क्वांत पूरी उश्दियों से आपका बात में परिचे कराएंगे यही पर आपको सर्वकल्प कॉत भी मिलेगा पीछे सारी क्वात वटी चोन अवलेह सब तो हमने ये देखा पहले हमने चुहों और खरगोसों का लिवर खराब किया फिर उनको सर्वकल्प जैह हमने पिलाया फिर जैस की तरह उनके लिवर को आँटों को काट करके फिर चेक किया जाता है उनकी जो पूरे किसतरे का उन्हें में चेंज आ रहा है देखा कि अध्भू में या लीवर में प्रोब्लम में उससे थोड़ा दुखता है या फिर ओवरी में जैसे आपने गांट बोला तो उसके लिए दश्मूल तो आप दोनों को मिला करके ले लीजिए दश्मूल दोदोचमच सर्वकल्प दोदोचमच करीब 500-600 ग्राम पानी में पकाईए 500-500 ग्र ताजा जड़ी बूटियां उबाल करके पेते उससे ज्यादा लाब होता है वैसे अरुवेद में गहा जाता है सबसे अच्छा होता ताजा रस पीए जड़ी बूटियों को पहचान सके है इसके लिए करीब 500-1000 के बीच में ओशदिया यहां पतंजरी के गार्डेन में कोई झाल